नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. कभी कभी सपने में सांप दिखाई देता है। अगर आपको भी सपने में सांप दिखाई दे तो इसके बहुत सारे कारण होते हैं। आज हम आपके साथ विस्तार से साझा करेंगे। देखिए, सांप और मानव का रिश्ता सृष्टि के प्रारंभ काल से ही है और हमारे शास्त्रों में भी, पुराणों में भी सांप से जुड़ी हुई अनेक कथाएँ प्रचलित है। भगवान शिव के गले का हार है और भगवान श्री हरि का सैया है सांप। एक ओर सांप को जहाँ हम पूजनीय मानते हैं, वहीं दूसरी ओर इससे जुड़े कई शुभ अशुभ लक्षण भी हैं। तो ऐसे में आज हम आपके साथ साझा करेंगे कि अगर आप सपने में सांप देख लें तो उसका मतलब क्या होता है। सपने में सांप दिखने का रहस्य क्या है? देखिए, सपने में यदि आप किसी मंदिर में सांप देखते हैं, याद रखिए मंदिर में, इसका मतलब है आपकी जो मनोकामना है वो बहुत जल्दी पूरी होगी। और यदि सांप किसी पेड़ पर चढ़ता हुआ दिख जाए, चढ़ता हुआ, याद रखिए ऊपर की ओर चढ़ता हुआ दिख जाए, तो इसका भी अर्थ होता है कि जीवन में जल्द ही कोई अच्छी चीज़ें होंगी, आपकी तरक्की होगी, आकस्मिक धन आएगा। ये सांप को पेड़ पर चढ़ता हुआ देखना शुभ संकेत माना जाता है। लेकिन अगर सपने में आप देखते हैं कि सांप शिवलिंग से लिपटा हुआ है, तब ये भी बहुत अच्छा सपना है, क्योंकि इसका मतलब है कि शिव जी का आशीर्वाद आपके साथ है और जिस भी कार्य को पूरा करने के लिए लंबे समय से चाह रहे थे, अब इंतजार का फल मिलेगा। और अगर सपने में आप सफ़ेद सांप देखते हैं तो ये धन का प्रतीक माना जाता है। अगर मरा हुआ सांप देखते हैं तो ये अच्छा नहीं है, इसका मतलब है कोई बड़ा संकट आने वाला है। अशुभ प्रभाव से बचने के लिए शिव जी के मंदिर में जल अर्पित करें। अगर कोई धनवान व्यक्ति ये देखता है सपने में कि पेड़ पर से सांप नीचे उतर रहा है तो धन हानि होगा, और ऐसा सपने दिखे तो बहुत सावधान रहें। किसी आवश्यक कार्य से आप घर से निकल रहे हैं, आपके बाएं तरफ से सांप आपका रास्ता काटे तो सावधान हो जाइए। अगर सपने में नाग नागिन का जोड़ा आपको दिख जाए तो फिर यह बड़ी धनहानि की सूचना देखते हैं। तो ऐसे में आप प्रणाम करके साइड हट जाएं, शिव जी के मंदिर जाएं। अगर आप देखते हैं सपने में कि आपको किसी सांप ने काट लिया है तो आप जल्द ही आप बीमार हो सकते हैं। और अगर सपने में सांप आपका पीछा करे तो फिर ये भी आपके भविष्य के प्रति डर का संकेत है। सपने में सांप और नेवले की अगर आप लड़ाई देखें तो फिर इसका मतलब है कानूनी मामलों में आप फंस सकते हैं। और अगर सपने में सांप का दांत दिखे या फिर काटने के लिए वो एकदम से अड़ा हुआ है तो इसका मतलब है कोई धोखा देगा, निकट भविष्य में बड़ा धोखा मिलने के योग है। लेकिन सपने में अगर आप सफ़ेद या सुनहरा या फिर चमकीले रंग का कोई भी खूबसूरत सा सांप देखें तो भाग्योदय होने का इशारा होता है, पूर्वजों का आशीर्वाद मिलता है। पर सपने में सांप आपको कहीं जाते हुए दिखाई दे, आपको देखकर छुप जाए तो इसका मतलब है पितृदेव आपकी रक्षा कर रहे हैं।
सांप को बिल में जाते हुए देखने का मतलब होता है आकस्मिक धन लाभ होगा और बिल से बाहर निकलते हुए देखने का मतलब होता है धनहानि होगा। बार बार अगर सपने में आपको सांप दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब है आपके पितृदोष, आप पितृदेव आपसे नाराज़ हैं और आपके ऊपर पितृदोष का साया चल रहा है। और अगर आप कहीं मिट्टी वगैरह खुदवा रहे हैं, खुदाई में सांप निकल जाए तो फिर ये समझो कि आकस्मिक धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। तो बुरे सपने आए तो क्या करें? नमः शिवाय नमः शिवाय का अनवरत जप करते हुए शिव जी पर एक लोटा जल अर्पित करें तो बुरे सपने के प्रभाव कट जाते हैं। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।